नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल गोविंद Gopal में फिर से एक बार। दोस्तों, आज interview की श्रृंखला में एक कड़ी और जुड़ने जा रही है और आज हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं ब्लॉक अध्यक्ष गंगीरी, उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ, जिला अलीगढ़ से। सर पिछले तीन साल से इस पद पर हैं और सर की कार्यशैली जितनी अच्छी रही है उतने ही अच्छे सर की मृदुभाषी है। सर जो है लोगों के बीच उनके प्रति समर्पण के लिए जाने जाते हैं, यहाँ तक कि अधिकारी भी सर की तारीफ़ कई बार कर चुके हैं। और आज जो हमारा विषय बिंदु है वो है कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक के समान वेतन देने का जो आदेश हाई कोर्ट ने दिया है उसके संबंध में संगठन के द्वारा क्या प्रयास किया जा रहा है। तो सबसे पहले सर हम ये जानना चाहेंगे कि पहले तो आपको इस पद पर तीन साल हुए हैं शिक्षकों की सेवा करते हुए, लेकिन पिछले शायद आप दस सालों से ये कार्य कर रहे हैं, लेकिन एक पद पे आने के बाद आपके अंदर क्या परिवर्तन आया है, मतलब क्या परिवर्तन महसूस किया आपने?
जी। जी नमस्कार सर। मैं 17 जुलाई 2021 से प्राथमिक शिक्षक संघ का ब्लॉक अध्यक्ष गंगीरी से हूँ और इस पद पे नहीं था, उससे पहले भी मैं जो है काफ़ी वर्षों से काम करता आ रहा हूँ। करीब 20 साल से मैं शिक्षकों की सेवा कर रहा हूँ और पद से पहले मुझे अधिकार नहीं था कि मैं ज़िले पर जो है कुछ कह सकूँ अधिकारियों से, लेकिन जब मैं पद पे आया तो मुझे लगा कि मुझे अब अधिकार है कि ज़िले से मैं अधिकारियों से भी, कुछ विधायकों से भी, सांसदों से भी अपनी मन की बात रख सकूँ। तो पद पे आने के बाद मैंने जो teachers के एरियर थे और काफ़ी समस्याएँ थीं, चयन वेतनमान, वेतन विसंगतियाँ, वो मैंने अपने ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, बीओ, खंड शिक्षा अधिकारी से निस्तारण करा करके फिर मैंने जिला विशेष शिक्षा अधिकारी महोदय अलीगढ़, फिर वित्तीय एवं लेखाधिकारी महोदय अलीगढ़ से भी निस्तारण कराया। और इसमें अहम भूमिका ब्लॉक से लेकर के ज़िले के अध्यक्ष हमारे श्री मुकेश कुमार सिंह की विशेष रही। मैं श्री मुकेश कुमार सिंह जिला अध्यक्ष जी को भी धन्यवाद देता हूं, क्योंकि उन्होंने मेरी सारी समस्याओं का, मेरी समस्या क्या, टीचरों की समस्याओं का निदान कराया।
ये सर जुलाई में फिर से चुनाव होने जा रहे हैं।
हाँ, इसमें जो है जुलाई 2024 में सत्रह जुलाई, सोलह जुलाई 2024 को हमारे तीन वर्ष पूरे हो चुक हो जाएंगे और जुलाई 2024 में फिर से जो है त्रिवर्षीय चुनाव है हमारा प्राथमिक शिक्षक संघ का। तो हमारा चुनाव क्या एक संगठन के नाते से ये तो शिक्षकों के ऊपर निर्भर है कि हमने कितना काम किया है, ये हमारी जो है ईमानदारी और उसको देखते हुए सभी teachers जो हैं खुश हैं।
तो सर आप फिर से इसी पद पर आवेदन करेंगे, एक तरह से दावेदारी प्रस्तुत करेंगे?
और नहीं नहीं नहीं, ये तो शिक्षकों के ऊपर डिपेंड है। ये अगर शिक्षक चाहेंगे तो मैं आऊँगा।
नहीं, बिल्कुल सर, आप बस खड़े होंगे तो शिक्षकों का समर्थन आपको ज़रूर मिलेगा।
बिल्कुल। और संगठन में रह करके ना हम जो है ये सोचते हैं कि हम हारेंगे या जीतेंगे। संगठन ना कभी हारता है ना जीतता है। संगठन में सेवा करना ही हमारा परम कर्तव्य है।
तो सर से आज मुलाकात करने का जो हमारा मुख्य बिंदु था वो ये था कि हम ये जानना चाहते थे कि उस आदेश से संबंधित क्या क्रियाएं चल रही हैं, क्या प्रयास चल रहे हैं संगठन के द्वारा। तो सबसे पहले तो मन में जो क्वेश्चन आए हैं कुछ, उनको लेके हम सर से बात करेंगे। सबसे ज़रूरी जो मेन बिंदु हमारा ये है वो यही है कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक के समान वेतन देने का हाई कोर्ट का एक आदेश हुआ था, लेकिन उसके बाद अभी तक ऐसी कोई कार्रवाई ना तो शासन की तरफ से देखने को मिली है और ना ही कोई ऐसे इस पर आगे पहल हुई है। तो सर सबसे पहले हम एक सामान्य क्वेश्चन जानना चाहेंगे कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक होते कौन हैं?
हाँ, इंचार्ज प्रधानाध्यापक चाहे वो प्राथमिक विद्यालय में हो चाहे जूनियर हाई स्कूल में हो, दोनों ही हमारे बेसिक के विद्यालय हैं, प्राथमिक और जूनियर। यदि प्राथमिक विद्यालय में और जूनियर हाई स्कूल विद्यालय में प्रधानाध्यापक नहीं है तो जो वहाँ सहायक अध्यापक कार्यरत हैं वो एक इंचार्ज प्रधानाध्यापक का दायित्व निभाते हैं। और जितनी भी स्कूल की गतिविधियाँ हैं, चाहे वो रख रखाव हो, एमडीएम हो, एसएमसी हो, इन सब का वो इंचार्ज होता है, चार्ज लेते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी ऊपर से आदेश होते हैं कि इनको चार्ज जो है इंचार्ज का दिया जाए। जब ये इंचार्ज के रूप में कार्य कर रहे होते हैं तो पूरा जिम्मेदारी एक प्रधानाध्यापक पद की निभाते हैं। और हमारे संगठन में भी माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी डॉक्टर दिनेश चंद्र शर्मा जी ने भी जो है जून में कई बार आदेश निकलवाया कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक का पद जो है काफ़ी प्रधानाध्यापक के समतुल्य है और प्रधानाध्यापक के समतुल्य रह करके इंचार्ज प्रधानाध्यापक पूरे विद्यालय का दायित्व निभाते हैं, मेहनत करते हैं। और हमारे डॉक्टर दिनेश चंद्र शर्मा जी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उत्तर प्रदेशीय प्राथमिक शिक्षक संघ के, उन्होंने कई बार शासन को, डीजी साहब को कई बार अपना जो है लेटर दिया, लेटर पैड पर लिख करके दिया है कि इनको भी जो है इंचार्ज प्रधानाध्यापक के प्रधानाध्यापक के समान जो है इंचार्ज प्रधानाध्यापक का वेतन दिया जाए, क्योंकि जो मेहनत प्रधानाध्यापक करते हैं वही मेहनत जो है इंचार्ज प्रधानाध्यापक करते हैं, तो प्रधानाध्यापक का ग्रेड पे उनको दिया जाए।
वेतन है, वेतन। तो जहाँ वेतन की बात आ रही है तो इंचार्ज प्रधानाध्यापक हम उनको नहीं कह सकते जो कुछ समय के लिए बनते हैं। जैसे अगर कोई महिला शिक्षक प्रधानाध्यापक है और वो मैटरनिटी लीव पर जाती हैं, चाइल्ड केयर लीव पर जाती हैं, तो वो एक महीने के लिए शायद रहेंगे।
जी जी। जी जी। नहीं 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 नहीं, वो हाँ हाँ हाँ, वो एक अलग मैटर है।
हाँ।
Gopal जी, उसमें एक अलग मैटर ये है कि कोई मैटरनिटी लीव में महिला या किसी भी प्रसूति अवकाश पर छः महीने के लिए होते हैं या कहीं मेडिकल में स्वास्थ्य खराब है, अगर वो चले जाते हैं तो दायित्व जो है सहायक अध्यापक निभाते हैं, लेकिन वो इंचार्ज प्रधानाध्यापक का पद नहीं कहलाया जाता।
हाँ नहीं, कल अगर वो भी दावा करने लगे कोर्ट में जाके कि हमने भी एक महीना एक महीना जो है प्रधानाध्यापक हाँ।
नहीं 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 नहीं, उनके लिए तो नहीं कहेंगे हम। हमारे संगठन जो है, जो प्रदेश अध्यक्ष जी हैं, उनके लिए नहीं है। ये जो काफ़ी दिनों से जो प्रधानाध्यापक का पद खाली चल रहा है, कई वर्षों से जो है प्रधानाध्यापक के पद जो अभी प्रमोशन नहीं हुए हैं, जो उस पद पर जो है इंचार्ज प्रधानाध्यापक का दायित्व निभा रहे हैं, उनके लिए है ये।
जी। जी। जी जी। हाँ तो यही अगला सवाल भी हमारा इसी से जुड़ा हुआ है कि प्रधानाध्यापक का पद प्राइमरी में शायद डेढ़ सौ बच्चों पर निर्धारित है और जूनियर में ये शायद सौ बच्चों पर।
हाँ, डेढ़ सौ बच्चों पर, सौ बच्चों पर है।
तो अगर किसी विद्यालय में नामांकन इनसे कम है लेकिन वहाँ पर सहायक अध्यापक इंचार्ज प्रधानाध्यापक का कार्य कर रहे हैं पिछले दो तीन सालों से तो क्या उस पद को इंचार्ज वो प्रधानाध्यापक का पद मानते हो उन्हें भी वेतन पाने का अधिकार होगा?
जी जी जी। जी जी। हाँ, उनको भी वेतन पाने का अधिकार है, क्योंकि अभी रूल्स एंड रेगुलेशंस शासन के जो हैं कि डेढ़ सौ से नीचे जो है प्रधानाध्यापक नहीं रहना चाहिए, लेकिन अभी ऐसा कोई नियम नहीं हुआ है और जहाँ डेढ़ सौ से कम है वहाँ भी इंचार्ज प्रधानाध्यापक कार्य कर रहे हैं, उनको भी जो है प्रधानाध्यापक का वेतन दिया जाए।
क्योंकि सरकार तो ये कहेंगी कि जब उस विद्यालय में प्रधानाध्यापक का पद खाली ही नहीं है और फिर हम इनको उन, उनका पद कैसे दें, क्योंकि बच्चे भी वहाँ डेढ़ सौ से कम हैं, तो शायद इसमें आगे अड़चन आए और हाई कोर्ट के निर्देशानुसार अगर सरकार हाई कोर्ट के आदेश को एजेट मान लेती है तो क्या वो इसकी श्रेणी में आएंगे?
जी जी जी। जी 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 जी। जी जी जी। अगर हाई कोर्ट ने तो पहले ही आदेश कर दिया है मई में, पंद्रह मई 2024 को आदेश किया है, लेकिन यह है कि सरकार की हठधर्मता के कारण ये नहीं हो पा रहा है और ऐसा कोई रूल्स नहीं है कि डेढ़ सौ से कम जहाँ प्रधानाध्यापक हैं, अभी तो वही पर जहाँ चौबीस का नामांकन है वहाँ भी प्रधानाध्यापक कार्य कर रहे हैं, तो इसलिए उनको भी जो है दिया जाएगा।
जी जी। ये रहा कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक के समान वेतन मिलेगा, तो क्या इसमें अब समयावधि को भी लेकर चर्चा होंगी?
जी जी।
यानी कोई अगर मान लो तीन वर्ष से प्रधानाध्यापक का पद संभाले हुए हैं, कोई अभी एक वर्ष हुआ है, तो उनका अंदाज़ा लगा के माने तो कैसे वेतन विसंगति कैसे दूर होंगी?
जी जी।
अगर ये आदेश माना जाता है सरकार के द्वारा तो वेतन निर्धारण, क्योंकि समान वेतन का मतलब हो गया कि प्रधानाध्यापक का ग्रेड पे उनको दिया जाएगा।
जी जी जी। जी जी। ऐसा कुछ नहीं है इसमें। शासन की मंशा के अनुसार जो हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि जो जून में जो आदेश निकाला था, तब तक जो इंचार्ज प्रधानाध्यापक कार्य कर रहे हैं उनको प्रधानाध्यापक के समान वेतन दिया जाए, ऐसा इसमें बीच में कोई नियम नहीं है।
और समयावधि के अनुसार नहीं मिलेगा, जैसे मतलब अगर वो तीन साल से हैं तो मतलब अब जो नियम लागू होगा वो तो आज से ही होगा फिर।
जी जी जी। हाँ हाँ, ये सरकार के ऊपर डिपेंड है कि कब से ये कितना नियम ये निर्धारित करते हैं, लेकिन हाई कोर्ट ने ऐसा कोई नियम निर्धारित नहीं किया है।
तो सर संभावना लग रही है कि ग्रेड पे बढ़ सकता है या केवल बेसिक सैलरी बढ़ेगी?
नहीं नहीं नहीं, बेसिक सैलरी क्या है उसमें एक जो है प्रधानाध्यापक का समान जो वेतन होता है बयालीस सौ से छियालीस सौ वाला ग्रेड, वो छियालीस सौ वाला ग्रेड दे दिया दे दिया जाएगा।
दे दिया जाएगा। जी जी सर, यही जानकारी, छियालीस सौ वाला ग्रेड अगर उनको मिलता है तो उसका लाभ भी होगा, लेकिन इससे सर सीनियरिटी की लिस्ट पर फ़र्क नहीं पड़ेगा आगे कभी समायोजन?
जी। नहीं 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 नहीं, इसमें नहीं नहीं नहीं, समायोजन या सीनियर पे लिस्ट पे इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। लेकिन हाईकोर्ट ने केवल इनको ये दिया है कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक जो कार्य कर रहे हैं प्रधानाध्यापक के पद के बराबर, तब तक इनको पद पदोन्नति नहीं हो जाती है, तब तक इनको छियालीस सौ के ग्रेड पे पर रखा जाए।
वैसे तो अब ऐसा मुश्किल है सभी जो विद्यालय में शिक्षक पहुंच चुके हैं, लेकिन फिर भी क्या कोई ऐसे विद्यालय है जहां केवल शिक्षा मित्र ही हों और कोई शिक्षक वहां पर ना हो, तो वहां शिक्षक शिक्षा मित्र भी इंचार्ज प्रधानाध्यापक का पद संभाले हुए हैं, तो ये नियम उन पर लागू नहीं होगा शायद?
जी जी जी। नहीं नहीं नहीं, उन पर नियम, शिक्षा मित्रों पर नियम लागू नहीं है। वैसे ऐसा कोई विद्यालय आज की डेट में नहीं है जो शिक्षा मित्र पद संभाले हुए हैं, है ना।
हाँ।
और अगर ऐसा भी कोई संज्ञान में आता है सरकार के में, तो अगर संगठन में भी आता है तो वहाँ एक व्यवस्था जो है अटैचमेंट कर दिया जाएगा, अध्यापक को रख दिया जाएगा।
अध्यापक, जी जी, अध्यापक को वहाँ पर ज्वाइन किया जी। तो हमारा अगला सवाल सर इस बात से है कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक को जो ये प्रधानाध्यापक के समान वेतन दिया जा रहा है, ये कहीं ना कहीं सामान्य कार्य समान वेतन को दर्शाता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसके आधार पर कभी कई बार शिक्षा मित्रों ने भी कोर्ट में रिट डाली है, उन्होंने भी कहा है कि हम भी सहायक अध्यापक के समान कार्य करते हैं विद्यालय में, तो सरकार हमें समान सहायक अध्यापक के पद के समान वेतन या मानदेय क्यों नहीं देती?
जी जी जी।
तो ये यहाँ भी
देखो, मे, मेरा भी एक मानना है सर, शिक्षा मित्रों के बारे में इतनी दयनीय स्थिति इनकी बेचारों की है। माननीय अखिलेश जी जब मुख्यमंत्री थे तो शिक्षा मित्र के जो पद थे वो समायोजित कर उनको सहायक अध्यापक का पद दिया गया।
जी
संगठन कभी ये नहीं चाहते हैं शिक्षा मित्रों को भी समायोजित कर सहायक अध्यापक का पद दिया जाना चाहिए।
वैसे हाई कोर्ट से भी आदेश हो चुका है शिक्षा मित्रों के लिए भी कि समान कार्य समान वेतन दिया जाए, लेकिन अभी तक उनको नहीं मिला है।
जी जी जी, हाई कोर्ट से भी आदेश है। जी जी।
शिक्षकों को ही इंचार्ज प्रधानाध्यापक का जो प्रधानाध्यापक का वेतन देने के लिए सरकार मौन क्यों है, इस पर अभी तक उन्होंने कोई भी अपना जवाब नहीं दिया। यहाँ तक कि बांदा जिले के जो बी एस एस महोदय हैं उन्होंने भी मांगा।
जी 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 जी। और इस बात को हम जो है कल या परसों में ही हम जो है माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी को द्वारा लेटर पैड हर ज़िले से जाएगा, द्वारा इसको सरकार के सामने रखा जाएगा, डीजी महोदया के सामने।
और सुनने में ये भी आया सर सरकार इसके खिलाफ डबल बेंच में जा रही है, तो जहाँ तक है ये लड़ाई आगे लड़ेगी और शायद सुप्रीम कोर्ट तक भी जाए।
जी जी जी। अब देखो ये तो अब ये तो ये है कि सरकार और जो है कोर्ट के उसमें है क्या डिसीजन ये देते हैं, लेकिन संगठन हमेशा जो है विपक्ष में रहता है।
जी, तो तो क्या संगठन जो है इसके लिए अपना वकील कोर्ट में मौजूद कराएंगे?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो यहाँ हमारी बात यहाँ इस बिंदु पर थी मुख्य रूप से कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक का वेतन हाई कोर्ट के आदेश होने के बाद भी क्यों नहीं दिया गया है। तो अभी तक जानकारी तो यही है कि सरकार ये देने की मंशा में नहीं है और इसके लिए वो डबल बेंच जा रही है। हाई कोर्ट से फिर वो डबल बेंच में जाएगी और शायद अगर वहाँ भी से समान जो है आदेश होता है तो वो शायद सुप्रीम कोर्ट तक जा सकती है। तो ये एक लंबी प्रक्रिया है, तो शायद अभी तो फ़िलहाल ऐसा होना मुश्किल है कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक का वेतन मिले।
जी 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 जी।
तो लेकिन सर वैसे हम माने चलें तो प्रधानाध्यापक के पद खाली हैं, तो प्रो, तो प्रमोशन को लेके भी अगर बात करें तो प्रमोशन जल्दी हो सकते हैं।
जी, काफ़ी खाली हैं। प्रमोशन भी जो है अभी 2001 से लटके हुए हैं। 2001 से जो है प्रमोशन संगठन कई बार जो है लड़ाई लड़ रहा है इस बात की कि प्रमोशन हो, लेकिन अभी प्रमोशन जो है हाई कोर्ट में कभी लटक जाते हैं, कभी शासन जो है उसमें जो है लेट लतीफ़ी करती है। तो मेरा मानना है कि सबसे पहले ये प्रमोशन ही हो जाए तो अच्छा है, जिससे कि जो प्रधानाध्यापक के पद प्राथमिक और जूनियर में खाली पड़े हुए हैं, जिससे कि वहाँ वो एडजस्ट हो जाएँ।
तो सर जी। हाँ, यही है कि सरकार चाहे तो शायद उस आदेश को निष्प्रभावी करने के लिए ये भी कर सकती है कि वो तुरंत प्रमोशन कर दें और जितने जितने भी रिक्त पद प्रधानाध्यापक के खाली हैं जब वो भर जाएंगे तो शायद फिर ये हाँ हाँ कि हाँ इंचार्ज प्रधानाध्यापक को वेतन देना पड़े, ऐसी फिर स्थिति सरकार के सामने नहीं आएगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और करना भी चाहिए। जी जी जी। जी जी। ऐसी स्थिति नहीं आएगी कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक उस विद्यालय को संचालन करें। नहीं आएगी।
तो शायद उम्मीद लगती है कि इसके ज़रिए शायद प्रमोशन जल्दी ही होंगे और प्रधानाध्यापक के पद जल्दी ही भरे जाएंगे।
नहीं नहीं, हमारे जो है प्रदेश अध्यक्ष जी का प्रयास काफ़ी जारी है, वो इसी मंथन में लगे हुए हैं कि प्रमोशन जल्द से जल्द किए जाएं।
चलिए सर, आज यही जानकारी आज हमें आपसे चाहिए थी और आपके द्वारा जो जानकारी दी गई है उससे सभी लाभान्वित भी होंगे और उम्मीद है कि आप आगे भी हमारे साथ इसी तरह बने रहेंगे।
Thank you
जब भी हमें किसी भी समस्या को लेकर शंकाएँ हमारे मन में आएंगी, उनके समाधान के लिए हम आपसे मिलते रहेंगे।
thank you thank you thank you.
तो सर आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। सर नमस्कार।